तो आज फिर एक बार आ गया हूं आप सभी की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके और आप सभी के प्रीसियस टाइम को सेव करने के लिए। आज का जो टॉपिक लेके आया हूं उसका नाम है आसना टास्क डिटेल्स को Google Hangouts पर Send करें Automatically. क्या सिखाने वाला हूं कि कैसे आप आपके टास्क की डिटेल्स जो आप क्रिएट कर रहे हैं आसना के अंदर, उनकी डिटेल्स को Automatically आप आपके Google Hangouts के चैट पे Send कर सकते हैं, जिससे कि आपकी टीम को नोटिफाई हो जाए कि सर ये टास्क आज हमें करना है, या फिर और भी कोई यूज केस हो सकते हैं जिससे आप इस automation को रिलेट कर सकते हैं। तो ये पॉसिबल है। ये करने के लिए हमें क्या करना होगा, ऑटोमेट करना होगा आसना को Google Hangout से। बट आप बोलेंगे कि सर ये तो दोनों ही बहुत डिफरेंट प्रकार के एप्लीकेशंस हैं, अलग-अलग हैं, इन दोनों को हम कैसे इंटीग्रेट कर सकते हैं क्योंकि इन दोनों के बीच कोई कनेक्शन ही नहीं है। तो कनेक्शन करने के लिए हम हेल्प लेंगे एक एप्लीकेशन की जिसका नाम है Pabbly Connect. Pabbly Connect एक ऐसा एप्लीकेशन है जो मल्टीपल एप्लीकेशंस को आपस में जोड़ सकता है, है ना। 800 प्लस ऐसे एप्लीकेशंस है जिनको Pabbly Connect integrate कर सकता है। ऊपर से 100 टास्क मंथली के फ्री देता है और हम फ्री में अकाउंट भी बना सकते हैं। तो फिर देर किस बात की है, आइए मैं आप लोगों को सिखाता हूं कि कैसे आप भी इस automation को सेट करके अपना टाइम सेव कर सकते हैं। अभी स्टेप बाय स्टेप अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com press enter. ये है ऑफिशियल वेबसाइट। Then अब हम क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा हमारा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ पर। एक्सेस नाउ पर क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। राइट हैंड साइड पे क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन है, क्लिक करके अभी अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। मैं नाम दे देता हूँ Asana to Asana sorry to Google Hangouts chat. Okay, मैंने नाम दिया है Asana to Google Hangouts chat, ठीक है। Then अभी आप जैसा कि देख पा रहे हैं नाम देने के बाद ये दो विंडोज़ आ गई है मेरे सामने, ट्रिगर और एक्शन की। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन का मतलब do this, ऐसा कर दो, ठीक है। तो एक बात और बता देता हूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना, उस लिंक पे क्लिक करना और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम देने के बाद अभी मैं आपको बता देता हूं कि हमको ट्रिगर में क्या करना है, हमारा टॉपिक क्या है पहले तो। तो हम चाहते हैं कि हमारे आसना में हम जब भी कोई न्यू टास्क क्रिएट करें तो Automatically उस टास्क की डिटेल्स जो है हमारे Google Hangouts chat के एक स्पेस पे Send हो जाएं। सो ऐसा करने के लिए हम क्या करेंगे, फर्स्ट एप्लीकेशन में सबसे पहले हम चूज़ कर लेंगे आसना को। ओके, सर्च किया और आसना को चूज़ कर लिया हमने। Then trigger event में हम चूज़ करेंगे न्यू टास्क इन प्रोजेक्ट को। ओके, then connect पे क्लिक करेंगे कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Asana पे। ओके, देन ये कनेक्ट हो जाएगा क्योंकि मेरा आसना का अकाउंट ऑलरेडी लॉग इन है, जैसा कि आप देख रहे हैं दैट्स वाई कोई प्रॉब्लम नहीं आई कनेक्शन में। तो कनेक्शन है, कनेक्टेड है। देन सबसे फर्स्ट फील्ड आई है प्रोजेक्ट की। तो ये मुझसे पूछ रहा है सर किस प्रोजेक्ट में आप चाहते हैं कि जब आप टास्क क्रिएट करें तो मैं डेटा कैप्चर करूं। तो ये दो ही प्रोजेक्ट है मेरे पास, वर्क रिक्वेस्ट और आईटी रिक्वेस्ट। ओके, सो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये रही आईटी रिक्वेस्ट और ये रहा वर्क रिक्वेस्ट। ओके, तो यही दो है। ऐड क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक करके और जो है प्रोजेक्ट क्रिएट करूँगा तो यहाँ पे उनके भी नाम आने लगेंगे। ठीक है, तो मैं चाहता हूँ कि ये जो आईटी रिक्वेस्ट करके जो है ना, इस प्रोजेक्ट के अंदर जब भी मैं यहाँ पे कोई टास्क क्रिएट करूँ टू डू के अंदर तो automatically Pabbly Connect data capture कर ले। तो उसके लिए मैं आईटी रिक्वेस्ट को चूज़ कर लूँगा, देन क्लिक करूँगा save and send test request पे। Okay, save and send test request पे क्लिक किया तो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है वेटिंग फॉर रिस्पॉन्स, मीन्स ये रिस्पॉन्स का वेट कर रहा है, ये वेट कर रहा है कि कब कोई टास्क क्रिएट करेगा आसना में और मैं यहाँ पे अपना डेटा कैप्चर कर लूँगा। चलिए तो एक टास्क क्रिएट कर देते हैं, है ना। यहाँ पे टास्क क्रिएट कर देता हूँ मैं। टास्क होगा हमारा, हाँ, हमारा P H P issue. Okay, P H P issue, P H P issue, इसके बाद full stop, P H P is not working, is not working properly, properly, please solve the issue ASAP. Okay, एक सिंपल सा रैंडम सा जो मेरे दिमाग में मैसेज आया, थॉट आया, वो मैंने यहाँ पे डाल दिया। देन यहाँ पे मैं असाइन भी कर देता हूँ आशी राय को। ओके, सो यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं हमने जो है मैसेज वो टास्क जो है क्रिएट कर दिया है। चल के चेक करते हैं Pabbly Connect ने इसकी डिटेल्स कैप्चर की कि नहीं। सो यस, यहाँ पे तुरंत डिटेल्स कैप्चर की हैं Pabbly Connect ने और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सारी की सारी डिटेल्स हैं हमारे सामने। मैं चेक कर लेता हूँ कि हमारा जो हमने टाइटल दिया था वो यहाँ पे है या नहीं। ओके, सो नीचे स्क्रॉल कर रहा हूँ, है ना। सो मुझे टाइटल अभी तक तो नहीं दिख रहा है। ओके, सो अभी तक मुझे टाइटल नहीं दिख रहा है, है ना। यहाँ पे मैं एक बार और एक बार ऊपर नज़र मार लेता हूँ कि यहाँ पे टाइटल मुझे मिला है या नहीं, जो भी मैंने दिया था। ओके, सो यहाँ पे अभी टाइटल नहीं है, जो भी हमने टाइटल दिया था वो टाइटल नहीं है। तो टाइटल हमें कहाँ से मिलेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। टास्क की जो डिटेल्स है ना वो हमें कहाँ से मिलेंगी, वो हमें टास्क आईडी से मिलेंगी। ओके, सो ये जो है ना ये टास्क लिखा है, इसके ऊपर ये जो आईडी है, ओके, ये वाली आईडी से हमको टास्क की डिटेल्स जो है मिल जाएंगी तुरंत। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, प्लस बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक बार दोबारा चूज़ करेंगे आसना को। ओके, सर्च किया आसना को और चूज़ कर लिया। ओके, देन यहाँ पे हम एक्शन इवेंट में जाएंगे और इस बार हम चूज़ करेंगे get, sorry get a task, get task. Okay, get a task. Okay, ये चूज़ कर लिया हमने, get a task, simple. Then click करूंगा कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद एक बार कनेक्शन बना चुका हूं, दैट्स वाई मैं सेलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे क्लिक करके सेव पे क्लिक कर दूंगा, पुराने कनेक्शन का ही यूज़ करूंगा, ठीक है। सो टास्क की डिटेल्स चाहिए हमें, तो उसके लिए हमें यहाँ टास्क आईडी डालनी पड़ेगी। जैसा कि मैंने आपको बताया टास्क आईडी ये वाली, जहाँ टास्क लिखा है टास्क के ऊपर वाली जो आईडी है वही टास्क आईडी है। तो ये वाला डेटा मुझे ऐड करना है यहाँ पे। सो ऐसा करने के लिए मैं एक टेक्निक का यूज़ करूँगा जिसको हम कहते हैं मैपिंग। ओके, मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा हमारी एक्शन एप्लीकेशन या और दूसरी स्टेप्स में जो है ऐड कर सकते हैं। कैसे करेंगे बता देता हूँ। ब्लैंक फील्ड पर क्लिक किया, नीचे ऑप्शन आने लगेगा आपकी ट्रिगर एप्लीकेशन का, क्लिक कीजिए ट्रिगर एप्लीकेशन पे, देन सारा डेटा ओपन हो जाएगा जो भी आपको ट्रिगर एप्लीकेशन से मिला है। देन आपको जो भी इस डेटा के अंदर ऐड करना है, जो भी डेटा, आप उस डेटा को ऐड कर दीजिए। ये रहा टास्क के ऊपर वाली जो आईडी है वही है टास्क आईडी। सो इसको क्लिक करके मैंने यहाँ ऐड कर दिया। देन अब मैं जैसे ही सेव एंड Send पे क्लिक करूँगा तो इस टास्क की सारी डिटेल्स मेरे पास यहाँ पे सामने कैप्चर हो जाएंगी, है ना। सो, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा, है ना, यहाँ पे हमको टास्क की डिटेल्स में सारी की सारी डिटेल्स, जैसा कि आप यहाँ पे नीचे देख रहे हैं, मुझे अभी टास्क का नेम चाहिए। सो जैसा कि मैंने टास्क को नाम दिया था PHP issue, PHP is not working properly, please solve the issue ASAP. Okay, तो यहाँ पे मुझे डिटेल्स मिल गई हैं टास्क की, है ना। किसको असाइन किया था मैंने, अश्मिता राय को असाइन किया था, आशी राय। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे डिटेल्स हैं सारी की सारी, जो भी हमने, जो भी उस उससे रिलेटेड, उस टास्क से रिलेटेड जो भी डिटेल्स थी वो हमारे सामने है ना। हाई पे है प्रियोरिटी है ना, तो सारी डिटेल्स हैं। ओके, सो अब मैं चाहता हूँ कि इस ये जो है टास्क हमारा जो हमने क्रिएट किया है, ये मेरी टीम को इन्फॉर्म करने के लिए मुझे, मैं चाहता हूँ कि ये डिटेल्स जो है सेंड हो जाए मेरे गूगल चैट्स पे। सो ऐसा करने के लिए मैं क्या करूँगा, लास्ट एप्लीकेशन अपनी चूज़ करूँगा, कर लूँगा Google Hangouts चैट को। ओके, Google Hangouts चैट को सर्च करके चूज़ कर लूँगा। देन एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा क्रिएट मैसेज को। उसके बाद कनेक्ट पे क्लिक करूँगा कनेक्शन के लिए, है ना। कनेक्शन के लिए मुझे चाहिए रहेगा chat webhook URL. Okay, so ये कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, क्लिक here पे क्लिक करेंगे तो आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। मैं मुंह से बता देता हूँ आपको। चलिए आ जाते हैं हम अपने Google Hangouts चैट पे। तो ये मेरा Google Hangouts चैट, यहाँ पे दो ही स्पेस हैं, Pabbly टीम, Pabbly Connect. अब इन दोनों में से या फिर आपके जो भी स्पेसेस हों उनमें से आप जिनके अंदर भी मैसेज सेंड करवाना चाहते हैं, जब भी आसना आसना में कोई टास्क क्रिएट हो, तो आप उन दोनों में से जिसमें भी करवाना चाहते हैं उसको चूज़ कर लिए पहले। तो मैं चाहता हूँ Pabbly टीम वाले में, उसमें मैंने Pabbly टीम वाले को ओपन कर लिया है। देन मैं क्या करूँगा, यहाँ ड्रॉप डाउन पे क्लिक करूँगा, देन यहाँ ऑप्शन है मैनेज वेबहुक्स का, क्लिक करूँगा मैनेज वेबहुक्स पे। देन ऐड अनदर पे क्लिक करके मैं यहाँ पे वेबहुक को नाम दे दूंगा आसना integration. ओके, है ना, मैंने नाम दे दिया आसना integration. देन सेव पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे मुझे integration, आसना integration की एक वेबहुक मिल जाएगी, जिसको कॉपी करना है, आना है Pabbly Connect पे और यहाँ पे पेस्ट कर देना है, सिंपल। देन मैसेज आप किस तरीके का सेंड करना चाहते हैं वो आपके ऊपर है, है ना। मैं चाहता हूँ कि ये जो टाइटल है, है ना, PHP issue, PHP is not working properly, please solve the issue ASAP. Okay, इस तरीके का ये पूरा का पूरा जो है सेंड हो जाए, है ना। और उसके आगे, है ना, सो उसके लिए मैं क्या करूँगा, नीचे आऊँगा यहाँ पे और इस मैसेज को मैप कर दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं मैनुअली लिख देता हूँ हेलो टीम, है ना, hello team, then please solve this issue. Okay, hello team please solve this issue मैंने लिख दिया है यहाँ पे। एक रैंडम सा जो मैसेज है, ये मैंने मैनुअली इसलिए लिखा है क्योंकि मैनुअली मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि ये मेरे हर मैसेज में सेम रहेगा, इतना पार्ट जो है हर मैसेज में सेम रहेगा। देन इशू हम यहाँ पे इंटर मार के लिखते हैं इशू, इशू, ठीक है। देन उसके आगे हम मैप कर देंगे जो भी इशू है, ठीक है। इशू का जो टाइटल है, टास्क जो हमने क्रिएट किया है, ठीक है, है ना, यहाँ पे ये रहा, ठीक है। P H P issue, P H P is not working properly, इसको यहाँ पे मैंने मैप कर दिया। इसको क्यों मैप किया? क्योंकि ये टास्क का टाइटल है, ये चेंज होता रहेगा, है ना। ये चेंज अगली हर बार पी एच पी में ही तो इशू आएगा नहीं, अगली बार किसी और दूसरे सॉफ्टवेयर में इशू आ सकता है, जावा में इशू आ सकता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत सारी चीज़ होती हैं, किसी में भी इशू आ सकता है। तो टाइटल चेंज होगा, है ना। दैट अगर मैं मैनुअली लिख देता इसको तो ये हर मैसेज में सेम ही रहता, लेकिन अभी जब मैंने मैप किया है तो अगली बार अगर मैं कुछ और टाइटल दूँ अपने टास्क को तो वो यहाँ पे सॉफ्टवेयर इसको ऑटोमेटिकली मैप कर देगा और Send कर देगा गूगल चैट्स पे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं अभी यहाँ पे एक ही मैसेज है, इसको भी मैं डिलीट कर देता हूँ, ओके, है ना, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। अब मैं आ जाता हूँ Pabbly Connect पर। जैसे ही मैं सेव एंड Send पे क्लिक करूँगा ना तो इस चैट के ऊपर एक मैसेज जो है तुरंत Send हो जाएगा। तो मैंने क्लिक किया save and send test request पे, सक्सेसफुली रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया, एकदम पॉजिटिव रिस्पॉन्स है। चल के चेक कर लेते हैं हम हमारे चैट पे कि वहाँ पे मैसेज आया कि नहीं। So yes, one new message, है ना, hello team please solve this issue, issue P H P issue, P H P is not working properly, please solve the issue ASAP. Okay, so यहाँ पे ये मैसेज आ गया है और इस मैसेज की प्रेजेंस बता रही है कि मैंने अपना automation सेट कर दिया है। जस्ट अब मुझे सेव पे क्लिक करना है और अब मुझे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सारा काम सॉफ्टवेयर करेगा। क्या करेगा सॉफ्टवेयर? अब जैसे ही आपके आसना के अंदर कोई न्यू टास्क आप क्रिएट करोगे तो ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर जाएगा, उस टास्क की डिटेल्स निकालेगा, देन उस टास्क को एज अ मैसेज क्रिएट कर देगा आपके Google Hangouts चैट पे, जिस मैसेज के अंदर इतना पार्ट जो है यहाँ से लेके यहाँ तक का पार्ट सेम रहेगा और ये आपके टास्क के अकॉर्डिंग चेंज होता रहेगा। ओके, इस तरीके का ये automation मैंने सेव कर दिया है और मेरे इन्वॉल्वमेंट की इसमें ज़रा सी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.